देखिए जो पूजा की विधी है पूजा की विधी किस प्रकार है उसमें मैं आपको बहुत साधरन तरीके से इस प्रकार से बता देता हूँ पहले आप भगवान गनेश और लक्षमी की प्रार्थना करिए गजान अनम भूत गनाद इस वेदं कपिजम्बू फिल चारू बक आईमा गुरूर विश्णू गुरूर तेवहा मईच्षर गुरूर ग्रोर साक्षात पर ब्रह्मात्समेछ ले कर를 जन्रों कीजी ऎगा उसके बाद बाद बहकर बाये हात में जन्ब कर-प्रेयगे कर अपने उपर प्रोक्षण और आस का द्यान करें उसके बाद आप प्राणायाम जिनको आता है तो तीन बार प्राणायाम करें उसके बाद हाथ धोकर सूरे को अरग दें सूरे को अरग देने के बाद प्रणाम करते हुए उसके बाद जिस प्रकार आप अपनी इश्णान जिन देवता का कर रहा है जैसे लक्षमी जी की हमें पूझा करनी है तो लक्षमी जी की पूझा के लिए पहले हमें जिस प्रकार से हम अपना इश्णान करते हैं उसी पर पहले पादोरबाद्यम पैरो पर हस्तो अर्ग्यम हातो पर जल मुखे आजमनियम मुख पर जल सरवांगे इश्णानिम समर्पयामी फिर सब इस्णान कराएं फिर उसके बाद जो लोग पंचा मिरत बना कर करते हैं जन मिश्री रित्याधी मिला के गंदो तक श्णान कराएं और अन्य परकार के जो जलोते हैं उनसे विया जल कराके फिर शुद्धिसणान कराके उनको पहुंचकर उन पर वस्तुरों को पहिनाएं उन पर उसके बाद डोरी पहिनाएं और डोरी के बद उनको गनेश भगव चड़ाए और चाहिए मीठा पान उनको लगाइए उसके बाद दक्षना चड़ाइए दक्षना चड़ाएं आरती करें और उन से शमायाच नहीं मांगे इस प्रकार की पूजा बड़ी साधरन पूजा है इस प्रकार से जब आप पूजा करेंगे इसका लाब आपके चीवन में अवश्य पढ़ेगा किस तरह की खरेदारी चाहिए कैसे देखिए ऐसा हमारे हां कहा जाता है यूँ तो हर तेवार पर सनातन धर्मी नए वस्त्र और नए विंजन बनाकर अलग-अलग समय पर अलग-अलग परकार के विंजन बनाकर अपने तेवारों को मनाते हैं दीपावली ये इस पर नए वस्त्र अवस्त्र पहन करी शुद्वस्त्र पहन करी पूजा करनी चाहिए घरों में सरवादिक सच्चता और सापसफाई रखनी चाहिए और पात्रों के साथ सथ स्वर्ण और रजित की खरीदारी भी करनी चाहिए या स्वर्ण का जिसकी जैस इस लिए लोग इसके लावा घरों की साथ सज्जा के लिए कि लक्षमी चंचल होती है जो आपके पास जुड़ा हुआ है उसको आपको पहले खर्च भी करना पड़ेगा तब आपके पास आएगा तो लक्षमी को बांध के नहीं रख सकते इसलिए उसको चलाए मान आदान प देखिए दीपावली वर्चबर पढ़ने वाला सनातन धर्मावम्लियों के लिए वो पवित्र तयोहार है जिसकों की वो बहुती उसाहर उमंग के पास साथ मनाता है विशेश रूप से अर्थ सिद्धी के लिए मनाया जाने वाला एक तयोहार आप कह सकते हैं भगवती लक कार्तिक लक्षमी की उपासना से मनाया जाना वाला एक पवित्र तयोहार है करतिक क्षbut की क्रिशन पक्ष की क्रिशन पक्ष की त्योहार मनाया जाता एंग बनाते हैं जो कि उसमें हमें ऐसा करना चाहिए कि जो चोहु मुखा एक आटे का दीपक ग्रहनिया घर में बनाएं उसके चारों मुख पर बत्ती लगा कर तेल उसमें डाल कर और उसका गंदक्चक पुष्पित्यादी से पूजन कर घर के द्वार पर रख दें ऐसा करने से अ भावना के सथिसे शास्तृत कथैनक का इनुसार सब कहते हैं इसके बाद होता है चतरधशी वो कृष्णपक्ष की 14 के दिन होता है उस दिन भी इस चोटी दीपावली के रूप में कुछ लोग बनाते हैं ये इस दिन लोग अपने घरों की सापसफाई सज्जा इतियादी करके घर को सुसज्जित करके दीपावली त्योहार बनाने से पूर्व की एक ये त्योहार है ज करना चाहिए तथा सुबह प्रातयकाल जो तड़क का जो भोर काल है उसमें अपने घर की सापसफाई इत्यादी करनी चाहिए इससे दरिद्रता दूर होती है इसलिए नरक दूर निकलता है नरका चतुर्देश जी के नाम से विख्यात होता है उसके बाद दीपावली का प बद्वगधी लक्ष्मी जी का पूजन एवं दीपो का प्रजुलन और पित्रों के निमित दीपों का समर्पन करत किया जाता है घर में क्या करना है आपको घर के सभी परिवार के लोग एकत्रित हों गणेश गोरी का पूजन करें और भगवती लक्ष्मी का विशेस जैसे कि ब्रह्मन हर जगा उपलब्द अगर नहीं है तो अपने चारों सभी लोग परिवार के लोग बैटें और पहले गनेश जी को गंदक्षक करें भगवती गौरी को गंदक्षक करें और उसके बाद भगवती लक्ष्मी की अराधना आप तो सिध्र माध्यम है कि यू इस छेतर में बैट कर इस इस्थान पर बैट कर इस तिथी के दिन इस वार के दिन इस समय मैं गणेश गोरी की पूजा कर रहा हूं लक्ष्मी की पूजा कर रहा हूं तो हम लोग लक्ष्मी जी की पूजा करें उनका 108 बार नाम लें कुछ लोग सहस्तार्चन करते हैं जो ल लक्षमी का गंद आक्षक पुष्पित्यादी से पूजन करें उनको नैवेद्य लगाएं अच्छे से अच्छी मिठाई का लगाएं और पंचामृत बनाना हमारे हैं बड़ा असाने पंचामृत से भी इश्णान अवच्छ कराएं इस प्रकार का पूजन है उसके बाद दी संक्क बढ़े हैं अरोग्यम धनसंपधा जो अरोग्य रख़े निरोगी रखे धनसंपधा दे ऐसे दीपों के में भाव करते हुए दीपों को प्रजूलित करें और घर के सभी द्वारों पर रखें घर के बाहर-चोरहें पर रखें Kुएं पर रखें गौशाला में रखें इस प्रकार दियों को वहां पर रखकर मंदिरों के एकद्वार पर रखें इस प्रकार दियों को रखना चाहिए इसके साथ साथ गैरा दीपक पित्रों के निमेत क्योंकि अमावस्चा वैसे भी पित्रों का है और हम कोई भी कारे करते हैं उसमें पित्र नहीं पर मंदिरों में यह अन्य जगह पर यह रखें गोवर्धन का पर्व है इसके रावा बहुता है वह अपने भाई संसकार होता है और एक भाई दूज का तलग जब बहने अपने भाई को उसकी पूरी एक कहानी है जो सभी जगा कतानक उपलब्ध है उसकी पूरी कहानी है इस प्रकार से पांच दीवस्य पर्व है जो कि सभी लोग बड़े उस्सा और उल्लास के साथ मनाते हैं और निसंकोच किसी भी परिशान इमल्लब ऐसा ना समझ के हमारे पास पुरोईत नहीं है हमको संस्क्रित नहीं आती है आपके भाई से ही प्रभू प्रसन होकर अपने भाई के अनुसार से यह पूजा करें